जय हिंद दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Maharashtra state security corporation security guard online form 2020 के बारे में कि कैसे आपको 7000 पदों का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में एक एक करके पूरी जानकारी देने वाला हूं। पर दोस्तों इसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि ये जानकारी उन सभी लोगों तक पहुँच जाए जो लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं या फिर जो लोग इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर अब इसके फॉर्म फिलअप के बारे में जानकारी देख लेते हैं। पहले यहाँ पर दोस्तों आप इस भर्ती के एलिजिबिलिटी की थोड़ी सी जानकारी जान लीजिए, जैसे कि आपका पोस्ट नाम है सिक्योरिटी गार्ड, सैलरी आपको इस पर 17,000 रुपये पर मंथ दी जाएगी। टोटल वैकेंसी आपकी 7,000 निकाली गई है और जॉब लोकेशन आपकी महाराष्ट्र रहने वाली है। और आप लोग इसमें 25 फरवरी 2020 से लेकर 10 मार्च 2020 तक आवेदन कर पाओगे। अब यहाँ पर दोस्तों अभी जो वेबसाइट आप इस वीडियो में देख पा रहे हो, मैं आपको इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूं। आपको ये लिंक ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके सामने यहां पर कुछ शुरुआत में इंस्ट्रक्शन आ जाएंगे, आपको ये रीड कर लेना है और रीड करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर फिर आपको I agree के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको दिया जा रहा है एक्साइटिंग एप्लीकेशन आईडी, यानी कि जिन्होंने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लिया वो यहाँ पर इसके अंदर अपनी एप्लीकेशन आईडी डाल करके अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। पर आप यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट हो तो आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन फॉर्म की जानकारी भरनी है। पैलेस ऑफ रिक्रूटमेंट यहाँ पर आपको चूज करना होगा कि कहाँ पर आप अपनी जो भर्ती है वो रखना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। एप्लीकेंट नेम, तो यहाँ पर आपको पहले अपना मिस्टर, मिसिज या फिर मिस चूज करना है। इसके बाद जो भी आपका फर्स्ट नेम हो यहाँ पर आपको एंटर करना है। जो भी आपका मिडिल नेम हो यहाँ पर आपको डाल देना है, अगर नहीं है तो खाली छोड़ दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम एंटर कर देना है। फिर यहाँ पर जो भी आपका फादर नेम है वो भी आपको सेम तरीके से एंटर कर देना है। इसके बाद आता है मदर नेम, यानी कि आपकी माताजी का पूरा नाम यहाँ पर आपको एंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या क्या है वो आपको यहाँ पर चूज करनी होगी। आपको इस तरह से अपना पहले तो ईयर सेलेक्ट करना है, इसके बाद यहाँ से अपना मंथ चूज कीजिए और फिर यहाँ से डे सेलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। जेंडर आपका जो है वो यहाँ पर चूज कर लीजिए। बेसिकली इसमें मेल कैंडिडेट ही आवेदन कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर फीमेल का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आपको चूज कर लेना है। ईमेल आईडी दोस्तों आपको अपनी यहाँ पर फिलअप कर देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक ईमेल आईडी एंटर कर देता हूँ। ये करने के बाद एप्लीकेंट मोबाइल नंबर, यानी कि आपको यहाँ पर अपना वर्किंग मोबाइल नंबर एंटर करना है। और फिर इसके बाद आता है एप्लीकेंट मोबाइल नंबर 2, यानी कि अगर आप इस नंबर के अलावा कोई और नंबर देना चाहते हो तो आप यहाँ पर वो भी फिलअप कर सकते हो। करंट एड्रेस, यानी कि आपका प्रेजेंट एड्रेस क्या है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिलेगा परमानेंट एड्रेस। तो दोस्तों आपने जो ऊपर अभी फिलअप किया ये आपका प्रेजेंट एड्रेस है और जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और आपको ये एड्रेस आपके पिन कोड के साथ में फिलअप करना है। डोमिसाइल्ड ऑफ महाराष्ट्र, क्या आप महाराष्ट्र के निवासी हो, यानी कि क्या आपके पास महाराष्ट्र का निवास प्रमाण पत्र है? अगर हो तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। फिर आता है लोकल पुलिस स्टेशन एड्रेस, यानी कि आपके पास का पुलिस स्टेशन कौन सा है उसका एड्रेस यहाँ पर आपको एंटर करना होगा और आपको यहाँ पर उसका कंप्लीट एड्रेस देना है। इमरजेंसी कॉन्टैक्ट फुल नेम यहाँ पर आपको देना है। पहले आपको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट का नाम देना है, फिर इसके बाद आपको emergency contact address pin code देना है, इसके बाद आपको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर देना होगा और यहाँ पर आपको इमरजेंसी में अपनी ही जानकारी फिलअप करनी है। एप्लीकेंट आइडेंटिफिकेशन मार्क, यानी कि अगर आपकी बॉडी के ऊपर कोई एक ऐसा मार्क है जिससे आपकी शरीर की पहचान होती है तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर देनी होगी। ये देने के बाद आता है एप्लीकेंट फिजिकल डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको अपनी हाइट सेंटीमीटर के अंदर एंटर करनी है और वेट आपका जो भी है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। चेस्ट यहाँ पर आपकी कितनी है बिना फुलाई वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है और फुला करके आपकी कितनी है वो यहाँ पर आपको फिलअप कर देनी है। फिर आते हैं एप्लीकेंट ब्लड ग्रुप, अगर आपको अपना ब्लड ग्रुप पता है तो आपको यहाँ पर चूज कर लेना है और ये बेसिकली आपको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर ये ऑप्शन आपको फिलअप जो करना है। तो चलिए हम यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। ये करने के बाद 12th pass year, यानी कि आपने जो आपकी 12वीं है वो कौन से ईयर के अंदर पास की थी वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। फिर आती है 12th percentage, यानी कि 12th के अंदर आपकी कितनी परसेंटेज थी वो आपको यहाँ पर चूज करनी है। 70% से ज़्यादा थी या फिर 60 से 70% के बीच थी या फिर जो भी आपका स्टेटस है वो आपको चूज कर लेना है। 12th पास अटैम्प्ट, यानी कि आपने अपनी 12वीं कितने अटैम्प्ट के अंदर पास कर ली थी तो आपको यहाँ पर चूज करना है। एडिशनल क्वालिफिकेशन, अगर आपके पास 12वीं के अलावा कोई और भी क्वालिफिकेशन है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हो, जैसे कि ग्रेजुएट या फिर जो भी अन्य क्वालिफिकेशन आपके पास है। एप्लीकेंट आधार नंबर, यानी कि आपको अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे दिया जा रहा है आवेदक वर्तमान में कहाँ कार्यरत है। अगर आपके पास उसका कोई विवरण है, यानी कि क्या आप पहले से जॉब करते तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर 150 वर्ड्स के अंदर देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो जानकारी आपसे पूछी जा रही है मैं आपको इसको हिंदी में कन्वर्ट करके पढ़ करके इसका आंसर आपको बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपसे सवाल पूछा जा रहा है, क्या आपके खिलाफ पहले किसी भी पुलिस स्टेशन में कोई आपराधिक मामला दर्ज किया गया था या कोई कार्रवाई की गई थी। तो अगर आपके पास कोई ऐसा मामला आपके ऊपर दर्ज किया गया था तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर यस नो में देनी है। अगर आप यस करोगे तो उसका आपको डिटेल्ड में विवरण देना है या फिर आप यहाँ पर नो कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पर जो अगला सवाल पूछा जा रहा है वो यहाँ पर दिया जा रहा है, क्या आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला अदालत में लंबित है, यानी कि अदालत में पेंडिंग है। अगर है तो आपको यहाँ पर इसका आंसर यस करना है, नहीं तो आपको नो कर देना है। फिर यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, क्या आपके खिलाफ पहले किसी भी सक्षम अदालत में कोई आपराधिक मामला दर्ज किया गया है। तो अगर आपके खिलाफ कोई मामला दर्ज किया गया तो यहाँ पर आपको यस करना है, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो कर देना है। अब ये सब आपकी जानकारी हो चुकी है। इसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा अपलोड your recent photo. तो यहाँ पर दोस्तों फोटो अपलोड करने से पहले जान लीजिए कि जो आपके फोटो का मैक्सिमम साइज है वो 200 KB है, यानी कि 200 KB से ज़्यादा आपके फ़ोटो का साइज नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो अपलोड नहीं हो पाएगा। और फॉर्मेट यहाँ पर आपका JPG या फिर PNG रखा गया है। और दोस्तों अब आपको क्या करना है, तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका फ़ोटो अवेलेबल है वो आपको अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर एक रैंडम इमेज आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। आपको अपनी गैलरी के अंदर जाना है जहाँ पर भी आपका इमेज अवेलेबल है और वो इमेज यहाँ से आपको अपना सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम इसको सिलेक्ट करते हैं और ये ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपकी फाइल का नेम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर नीचे पेमेंट के सामने आपको दिया जा रहा है टर्म्स एंड कंडीशन, तो आपको इसके ऊपर टिक करना है। टिक करने के बाद जितनी भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है वो सभी जानकारी आपको एक बार कंफर्म कर लेनी है और कंफर्म करने के बाद नीचे आना है और नीचे आने पर आपको यहाँ पर प्रीव्यू your application के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपने द्वारा भरी गई सभी जानकारी को प्रीव्यू कर सकते हो और अगर आपको लगे कि कहीं पर कोई मिस्टेक है तो आप उसको अभी भी सही कर सकते हो। फिर जैसे आप प्रीव्यू कर ले तो आपको क्लोज करना है और क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। रजिस्टर के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपके सामने कैप्चा है वो आपको कैप्चा सेलेक्ट कर लेना है और फिर आपको यहाँ पर वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। अब वेरीफाई के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Thank you, your application is registered successfully and your form is saved, यानी कि आपका फॉर्म सेव हो चुका है और यहाँ पर आपको आपकी एप्लीकेशन आईडी मिल चुकी है। इसके अलावा जो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है इसके ऊपर भी इन्होंने आपको जानकारी भेज दी है। तो चलिए मैं यहाँ से इसको अभी सेव कर लेता हूँ और सेव करने के बाद हम यहाँ पर फिर से आते हैं और आने पर आपको नीचे देखने को मिलेगा पेमेंट मोड, यानी कि किस माध्यम से आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा करना चाहते हो, बैंक ट्रांसफर या फिर ऑनलाइन। दोस्तों यहाँ पर जो आपका ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन है ये अभी एक्टिवेट नहीं किया गया, इसमें अभी एरर आ रहा है और आपकी बिल डेस्क ओपन नहीं हो रही है। पर जो आपका बैंक ट्रांसफर का ऑप्शन है इसमें भी आप अपनी एप्लीकेशन फीस अभी जमा कर सकते हो, जो कि आपको 250 रुपये देनी है। और ये आप कैसे जमा कर पाओगे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर अभी आप जो वीडियो में देख पा रहे हो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और आप यहाँ पर फीस के सेक्शन के अंदर आपकी जानकारी देख सकते हो कि आपको अपनी application fees HDFC bank limited के अंदर जमा करानी है। यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर दिया जा रहा है, ब्रांच दी जा रही है और IFSC code दिया जा रहा है। तो आपको इसके अंदर अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा कर देनी है और जमा करने के बाद जो आपको नंबर मिलेगा UFT या फिर जो यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है UTR या फिर रेफरेंस नंबर, वो नंबर यहाँ पर आपको डाल करके सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। पर यहाँ पर जो आप ऑनलाइन माध्यम से फीस को जमा कर पाओगे उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें कि आप अपनी application fees net banking, debit card, credit card के माध्यम से जमा कर सकते हो। बेसिकली आपको पूरी बिल डेस्क दी जाएगी जिसमें आपको ये सभी ऑप्शन प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप उसके माध्यम में इनमें से किसी भी जो आपका पेमेंट मोड है इस्तेमाल करके अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा कर सकते हो। पर अगर अभी आपको जल्दी है और अभी ही आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा करना चाहते हो तो आप इस अकाउंट नंबर के अंदर अपनी फ़ीस जमा कर दीजिए। जमा करने के बाद जिससे भी आप जमा करा रहे हो वो आपको नंबर मिलेगा UTR number, वो आपको यहाँ पर एंटर करके सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो कम्प्लीटली फिलअप हो जाएगा और अब आप इसके बाद इसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे। और दोस्तों बस यही थी आपकी इसके बारे में कंप्लीट जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ GyanDev host YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।